अब देखा जाए तो इस मुद्दे पे वीडियो बनाना थोड़ा सा डिले कर रहा हूँ मैं, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। अगर लोगों तक एक सही परसेप्शन पहुँचे और आप अगर अग्री करें तो उसको शेयर ज़रूर करिएगा, क्योंकि बहुत लेफ़्ट के द्वारा, पर्टिकुलर ग्रुप के द्वारा कह सकते हैं कि बहुत स्प्रेड करने की कोशिश ये की जा रही है कि आ, RamdevBaba ने जो दवाई बनाई है वो फ्रॉड करने की कोशिश की है, या फिर बेवकूफ़ जैसे क्या होता है ना, हमारे यहाँ धारणा बनी हुई है कि अगर हमारी ये चीज़ घूम फिर के इंग्लिश में आ जाएगी तो हम खुश हो जाएंगे। आयुर्वेद जब तक था किसी को दिक्कत नहीं थी, जब AYURVEDA बन गया तो हाँ कुछ बढ़िया बात है, कुछ नई चीज़ है। योग था तो कोई ध्यान नहीं देता, जब योगा बन गया, इंटरनेशनली फैल गया, सब कर रहे हैं तो एक फैशन बन गया, हमको योगा करना है। उसी तरीके से हमारी दवाई भी अगर, या दवाई बोलूँ या टेक्नोलॉजी बोलूँ या फिर टेक्निक या कोई भी ऐसा क्योर अगर हमारे पास किसी और माध्यम से आता है और वो अंग्रेज़ी में लिखा होता है तो हम सोचते हैं हाँ कुछ ऐसा है जो हमें एक्सेप्ट करना चाहिए, क्योंकि बाहर वालों से तो गलती हो ही नहीं सकती, हम लोग ऑर्थोडॉक्स हैं, गलत हैं। यहाँ पे मैं ये लॉजिक देना चाहता हूँ और उस लॉजिक को बहुत लोग इग्नोर कर रहे हैं, सब नहीं कर रहे, लेकिन वो बहुत एक बड़ा ग्रुप कर रहा है जो ह्यूमिलिएट करने में और जलील करने में लगा हुआ है RamdevBaba की दवाई को और उनको, और क्रिटिसाइज़ कर रहा है। अब चीज़ ये है, उन्होंने बताया कि ये दवाई कोरोना के लिए है, ठीक, इससे कोरोना और पेशेंट्स को कोरोना से मुक्ति मिलेगी। क्या गलत है, मैं भी एक्सेप्ट करता हूँ। दूसरी चीज़ ये, उस दवाई को आयुष मंत्रालय ने ये कह के अप्रूवल दिया कि एक ImmunityBooster है। आपको एक लॉजिक बताना चाहता हूँ मैं यहाँ पे, अगर आप लोग एग्री करते हैं तो शेयर करिएगा इसको, कि दुनिया की जितनी भी अंग्रेज़ी दवाइयाँ हैं वो अगर आप चाहे पेन किलर, आपने पेन किलर का सबसे एक बेसिक एग्जांपल लेना चाहता हूँ। आप लोग हमेशा सुनते हैं कि ज़्यादा खाने पे बाकी बॉडी पार्ट्स को डैमेज करता है ये इंटरनल, और कई ऐसी अंग्रेजी दवाइयाँ हैं, मैक्सिमम लगभग कह दूँ कि आप आ, किसी एक पर्टिकुलर ऑर्गन के लिए खाइए, वो दूसरे ऑर्गन को डैमेज करती ही करती है, और जब लिमिट क्रॉस होती है तो दूसरा ऑर्गन ऑलरेडी बहुत ज़्यादा डैमेज हो चुका होता है, रिकवरी नहीं हो पाती। और क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में ड्रग्स होते हैं तो आपको इंस्टेंट रिलीफ देती है, तो आप समझ नहीं पाते, वो बस दिमाग तक पहुंचने वाले उस सिग्नल को जैम कर देती है, आपको पता ना चले क्योर हो रहा है नहीं, बस आपको वो पेन ना फील, और आप समझ के चलते हैं कि सब ठीक हो रहा है क्योंकि रिजल्ट दिख रहा है, क्योंकि आपको इंस्टेंट रिलीफ मिल गया। कभी भी आपने बिजनेस इन्फ्लुएंसर से या फिर जो भी मोटिवेशनल स्पीकर्स हैं सबसे सुना होगा कि जो चीज़ जल्दी से मिल जाए, आसानी से मिल जाए, बहुत आराम से हासिल हो जाए, ऐसी कोई चीज़ होती भी नहीं है। कोई शॉर्टकट होता नहीं किसी भी चीज़ का और उसकी कोई वैल्यू भी नहीं होती। RamdevBaba की जो दवाई है अगर इम्यूनिटी बूस्ट कर रही है तो आपको एक लॉजिक समझना पड़ेगा कि शुरुआत में हमारे डॉक्टरों ने क्या कहा था। डॉक्टरों ने ये कहा था कि कोरोना कोई एक ऐसी बीमारी नहीं है जो सिर्फ एक पर्टिकुलर फील्ड में स्प्रेड हो रही है या फिर सिर्फ उससे खांसी ही हो रही है या सिर्फ उससे पर्टिकुलर एक ही बीमारी हो रही है। कोरोना जब होता है तो आदमी को बुखार भी होता है, गले में भी दर्द होता है, सांस लेने में भी दिक्कत होती है और तमाम ऐसी प्रॉब्लम्स होती हैं। और अब तो डब्ल्यू एच ओ ने ऐसे ऐसे सिम्टम्स निकालते हैं कि बॉडी भी काँप रही है, मतलब तमाम। तो उससे लड़ेगा कौन? आप समझिए, एक दवाई उससे नहीं लड़ सकती, लड़ता आपका शरीर ही है। और जिसकी जिसकी ये देखा गया डाटा के हिसाब से, जिसकी जिसकी इम्यूनिटी ज़्यादा रही है, चाहे वो सौ साल का भी आदमी रहा हो, वो बच जाता है। लोग बचे हैं सौ सौ साल की उम्र में। तो एज फैक्टर तो नहीं है, क्योंकि लोग बीच में ये भी कह रहे थे कि इतने एज वाले जल्दी मर रहे हैं। तो सौ साल एक नब्बे नाइन्टी नाइन पता नहीं क्या एज थी, नब्बे से सौ के बीच में थी, वो महिला थी, बच गई। INDIA का एक केस था, शायद साउथ का था। तो अगर शरीर को लड़ना है तो शरीर कैसे लड़ेगा, उसमें इम्यूनिटी होनी चाहिए। और अगर कोई दवाई आपकी इम्यूनिटी को इस हद तक बूस्ट कर देती है कि अगर आप छोटे मोटे हल्के फुल्के केसेस के आसपास लोगों के पास जाएं भी तो शायद आपको कोरोना हो भी ना, और हो तो उसी वक्त आपको ठीक भी कर दें, आप अपने आप से आपकी बॉडी क्योर हो जाए, आपको पता भी ना चले। तो इम्यूनिटी का बूस्ट होना बहुत ज़रूरी है। क्यों हम लोग बहुत समय से लगे हुए हैं कि इम्यूनिटी बूस्ट करो, इम्यूनिटी बूस्ट करो, और एक आदमी अचानक दवाई लेके आता है कि हाँ इससे इम्यूनिटी ही बूस्ट होगी उस हद तक कि आप बच जाएंगे कुछ दिन के अंदर। क्या दिक्कत है भाई अगर उसने डायरेक्टली कह दिया कि इससे कोरोना ठीक होगा? अगर आप बता दीजिए कि कोरोना की कोई एक दवाई हो तो। हाँ, बस ये है कि एक वैक्सीन बन गई है, लगभग ट्रायल शुरू हो जाएंगे पंद्रह अगस्त से शायद आप मिलने लग जाएगी या क्या है, अवेलेबल हो जाएगी। लेकिन RamdevBaba की दवाई को इस तरीके से मजाक करना कि उन्होंने सिर्फ अपने फाइनेंशियल गेन्स के लिए, किसी मोटिव्स के लिए उन्होंने सिर्फ बेवकूफ़ बनाया जनता को, तो ये बहुत नासमझी वाली बात होगी। तो हम लोग अगर किसी चीज़ को लॉजिक से नहीं समझ सकते तो कम से कम जब तक समझ ना जाए तब तक क्रिटिसाइज़ करना भी बेवकूफ़ी है। और अगर आखिर लड़ना हमारे ही शरीर को है तो हमारे शरीर को इम्यून करना, इससे बड़ी बात क्या है? वो सिर्फ कोरोना के लिए नहीं, वो दुनिया की हर लगभग बीमारी के लिए वो हमारे शरीर को ताकत दे रहे थे, लेकिन हमें नहीं समझ में आता क्योंकि ये किसी भगवाधारी दाढ़ी वाले बाबा ने बनाया था, जिसको हम लोग ऑर्थोडॉक्स कह देते हैं कि अरे ये लोग पुरानी सोच वाले, आयुर्वेद से चलने वाले, जड़ी बूटी वाले, मतलब इसकी कोई ऑथेंटिसिटी ही नहीं। मेरा लॉजिक समझ में आया हो तो कमेंट बताइएगा, वीडियो शेयर करिएगा, जिसको बुद्धि में कम घुसा है वो घुसे, और जिसको भी डाउट है वो कमेंट में पूछ ले, अगर मेरे पास एक्सप्लेनेशंस होंगे तो मैं दे दूंगा। खैर, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।